मुझफर पूर्चिले के मिठनपूरा थाना चेत्र इस्थित रामबाग इलाके में इस्थित एक मंदिर में चोरी की निया से घुसे आरोपी को भीडने दबोच लिया आपको बता दे कि उसे बंधक बनाकर सैक्रो डंडे बरसाए गये जब वा लहू लुहान हो गया तो उसे पुलिस के हवाले कर दिया आपको बता दे कि भीड की इस तालिबानी इंसाफ का एक वीडियो सोसल मीडिया पे काफी वाइरल हो रहा है इसमें सबस्ट दिखरा है कि 5-6 युवक हाथ में बास के बने डंडे को लेकर उसे पीट रहे है वही आरोपी मंदिर परिसर्द में फर्स पर बैठा हुआ है उसके चेहरे से खून निकल रहा है वहाँ चोड़कर बिंती कर रहा है कि मुझे माफ कर दो लेकिन आक्रोसित भीड उसे सजा देने पे तुली हुई है उस पर सेवदो डंडे बरसाए जा रहे है वही आरोपी दोबारा ऐसी गलती नहीं करने की बात कहता है वीडियो में बोल रहा है कि उसे घर जाने दिया जाए लेकिन भीड में एक युवा कहता है कि उसे थाने जाना होगा इस पूरे घटना क्रम का वहाँ मौजूद किसी ने वीडियो बना लिया और फिर इसे सोसल मीडिया पर डाल दिया जिसके बाद यह वीडियो काफी वाइरल हो रहा है आपको बतादे कि इस मामले में मंदिर प्रबंध के इस तरसे कोई जानकारी नहीं दी गई वही इस थानी लोगों का कहना है कि आरोपी साम के समय मंदिर में चोरी की निया से घुसा था वदान पेटी के समीब था और उसमें से चोरी करने का प्रयास कर रहा था तभी लोगों की नजर उस पर पड़ी और उसे दबोश लिया फिर इसके बाद उसकर जमकर पिटाई की गई विरो रिपोर्ट आई पिन